तो लास्टे डिसकेशन हमारी हैं आज का टार्गेट जो कि आपको मोटिवेट करेंगी फॉर दा एक्जैम एंड उससे पहले पहले इसे बिगन के तरह तो नहीं तो कहा नहीं शुरू होती है अगे ये मैप कर एक करेंगे दिखाया था दूरर्म में बीखें भी दिख्वाया उसके भाद इस शुकर्फे भी दिखाया अज फिर दिखा, एच फिर दिखा इंपारो होना चाहिए कि आपके इस लेबर्स के अंदर ग्रिट कितनी है चार और किया आई-कैप हर ग्रिट से एक्वारी क्वेस्टन्स पूछता है जो उसने बेटिज दी है ना उसने वह लाजमी फॉलो करनी है वह उस बेटिज से लेफ राइट नहीं होता बहुत ही रेज है अगर होगा भी तो तो देख लें पंदरा से पच्चिस एक्किस परसंट फंदा से बीस पंदरा तन तालिस से पच्चपन पचास पूरेप पचास ओन अवरी जा रहे इंदस से पंदरा ऑन एवरिज चौटा और यह अवरिज नियू स्कीम की नहीं है यह अर्टम दोजार चौद सब्सक्राइब से लेगे नियुस्किन की बात कर लेते हैं यह जो कि स्प्रिंग बाइस से स्टार्ट ही है 15 से पच्छिस 18 19 20 17 कि पंदार से बीस और हमेशा वो मैक्सिमम साइड डरा है 20 20 19 और 20 पंदाले से पिछ पन तिये अफ़ फॉटी एफ फॉटी एफ फॉटी एफ फॉटी सिक्स थर्टी सैवन और तुटी इसन अटेंप्ट में ग्रिट सी में से पूरे पचास कंबर का पेपर आएकर अपने टेस्ट किया और अगर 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 उसको थोड़ा सा मजीद प्रिजर अफ़ तर्टी पर नुटी ते लेते हैं उस्क्रीम में 78 गेट के बाद 76 86 83 और 58 52 72 तो 72 यह सब से कम है आप है और 79 पास और 83 या निके स्प्रिंग टाइस में तरासी नंबर का वेपर था सरफ शे चैप्टर्स और तीन टॉक्टर्स तो तैयारी करते हुए इन चैप्टर्स को ज़्यादा प्रवेसर वह में त्यार करना है अगर नीचे से कोई एक एरिया खिरका भी रह जाए तो कोई परशानी वारी बात नहीं है मैं कहता हूँ आपका चैप्टर नंबर 10 तेपर नहीं त्यार उपा रहा कोई था नहीं है अगर ये गैम आपने तियार किये लिए तो इसको पिर कवर करना और एक्जैम में और दॉक्यमेंटिशन आपने रवाइस नहीं किया कोई मसल्वरी बात नहीं है पुछ नियुक्त पुछा चेप्टर पूर एक्सेप्ट 2.30 याई की सैंप्रिंग और एविडाटर्स चार फिर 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 South कोई मश्लिबनी बास है मगर ये छे चेप्टर 4.3.13.5.6.11 और इसके बाद तीन एरिया कनुपरमेशन चंपनी जडर और 210 यह आपका बेहतरी इंद्यार होना चाहिए मश्वरा मेरा यह है कि चैट्टर नम्बर 12 को भी आप उठा कि यहाँ पर क्लास्वाइब कर ले न तो गेम और असान होजाएगे आपके लिए क्योंकि 11 और 12 को हमेशा उसके यह मूड हमेशा से राया है कि उसको वो आल्टिनेंट लेके चलता है कभी 12 पूछ लेगा कभी 11 पूछ लेगा और फिर 12 के लिए उसका बज़ दो आप्शन है या 610 पूछ लेगा तो जिन्देगी में जब भी परशान होगी पेपर पास कैसे करना है इस पेपर के अंदर मैं कहां पे खड़ा हूँ जस्ट मेक शूर कि आपको ये 6 चेप्टर सका तयार है तो गेम कपड़ है और बाइत्यारी से मेरा मगादी है कि आपने इसके सवाल सारे के सारे अट लीस सारे के सारे लिए क्यों बहुत सुरी मीचे वालों के लिए कुछ सवाल होगी है कुछ नहीं होगी है इसको टैक्शन वादी बाद नहीं है 14, 3 14, 3 और 13 ये 3 चेप्टर ऐसे हैं जिनको आप कभी भी हलका नहीं दे सकते है एक ये तीसी पर आपको सुरू में दिखाई थी चेप्टर में चेप्टर परोच परिशान है शमझ नहीं आरा कि I-CAP यहाँ से लॉजिकल सवाल पूछ रहा है यहाँ से अप्लिकेशन बेस सवाल पूछना है तो आप इस को समाव कर सकता है चेप्टर बन और आपको पता है कि बन में क्या क्या है एक एरिया है company z और एक उसके लावा तो company z क्या है basically application based और उसके लावा क्या है हमारे पार सारा का सारा knowledge based chapter 2 सारा का सारा क्या है knowledge based इससे क्या मराद है cramming वासे स्वार इससे logical स्वार और यहां से mixed question कभी logic कभी application बेस वार unit 1 planning और NPO को छोड़के कभी वो रटा पूछ लेता है आप यहाद होगा fraud में दो तरह के सवाब के procedures और identification of fraud respect तो mix sampling को छोड़के सारा रप्र के है knowledge based और sampling mix कभी रटा कभी logic chapter 5 सारा का सारा knowledge based है chapter 6 mix chapter 7 ratios को छोड़के knowledge based है ratios mix है 8, 9 और 10 यह cramming है मगर 505 में से वो दो तरह की सवाल में कालता है इसे तरीके से 11, 12 pure cramming है 13 के अंदर risk वाले सवाल लाज़नी उसने आई दो पूछने application based में 15 chapter कुछ भी नहीं है फिर 700, 701 और company log the report यह knowledge based है 705, 706 application based है और 60, 70, 80 यानिकि going concern, subsequent event और return representation यहां से आप हमेशा mixed questions ही expect करेंगे exam के अंदर कोई भी chapter त्यार करने से पहले आपको इतना पता होना चाहिए कि आपके आपके पास आगे जाके time हो जाएगा squeeze after this week क्योपना time रहे जाएगा मैंतर पस महीना महीना नहीं चार कॉर्ट का तो नहीं है न यारा कॉर्ट का तो आपके पास तक्रीबन तक्रीबन आइजन से के पांच एक हफ्ते होंगे पैंटिस देन और यकीन मानिये पैंटिस देन में पर पर ट्यार हो सकता है क्यों क्योंकि आप गों के पास at least you have a sufficient base knowledge आउसको उठाएं revision करें then there are some general tips कुछ tips हैं क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप इसको भी लेके चले अपने साथ साथ सबसे पहले understanding खासर करने है उसके बाद आपने किताब को read करना किताब को read कर लिया go towards making mind maps नहीं याद हो रहा जो बाते किताब हैं लिखी हैं मगर knowledge है तो कोशिश करके इसको अपने लफाज में लिखें try to write in your own words आप लोग पहुन जाएंगे revise करें किताब से भी कर सकते हैं और अगर बहतरीन बात कुछें तो अपने बनाएवे notes से ही इसको revise करने की भी कोशिश करें then do some basic assessment पास से पास के दो तेहाई सवाल उठाएं उनको पढ़ें understand करें answer develop करें और अपने answer को match करें ये बहुत जरूरी है और ये दो तेहाई सवाल करने किस तरीके से हैं सवाल देखा सवाल पढ़ा अगर तो सवाल straight forward है और आपके दमाग में है कि यहां से ये चार बाते आनी है और वो सवाल तीन दफा कर रिपीट भी हो रहा है तो आप उसको एक दफा करने है उसको तीन दफा करने की जरूत नहीं है बट अगर वो सवाल थोड़ा सा चेंज है यहां पहले आई कि आपने उस एरिया से रटा पूछा पाद में एक लॉजिकल सवाल पूछ लिया जिसना आप याद होगा टू टैन में सारी सवाल प्रैमिंग बेस्ट हैं सिवाए एक सवाल के तो जो वो सवाल है आप उसको इस्तमाल करते हुए लॉजिकल सवाल के अधर केटेगराईز करें कुछ को लिख सकता है आंसर डिवैलोप करें फिर डिवैलोप करने के बाद एक्जैमिनर कुमेंट्स लाजमी दिखिएगा एक्जैमिनर ने उस स्पेसिफिक सवाल के अंदर क्या-क्या मसलिह बताइं झोंके बचों ने की और अगर आप भी वही मसलिह कर रहे हैं इसका मतब है कि आप फिर नहीं कर रहे हैं उन मसलों को अवाइड करें वांत अगर आप ने वो मसलिह कर दिये तो आम बाकियों से काफि जादा अफ्जल रायंकर जाएंगे और यही और वो चेंट करना है उपर वाले डूट तूटर आप ने किये सुरूशन आपके पास है, कुमेंट साब के पास है आप करें जो फाइनल वाले है आप इसको अपने किसी कुलीप को दें फर्मार कें, गृॉप्स बना लें दो दो के और आपस में चैलेंज करें क्योंकि थेरी कैन बोरियाद फील नहीं होती है थेरी में हो जाती है, नींद आती है अगर जब आपने किसी के साथ चैलेंज किया होगाना, तो वो चैलेंज अटिविटी आपको जिना रखे ली कि भाई नहीं, अगर उस नहीं करना है अगर मैना सवाल लेकि गई और बोलेकर आगई तो मैं तो पीशे हो जाओगा, तो यू है तो डेवलप इस हैबट आपको और अगर करना है यारा से ठीक दो वीक्स पीशे जाओ, शटबश को माँगा इग्जैक्ट तू वीक्स पहले यह वो सवाल है जो कि बेंच्वार्क्स है अब अगेन इसमे एक डिस्लेमर है यह आट्म दोवजान नौ तक है सॉरी, 2019 तक आट्म 2019 तक यह वो सेलेक्टड सवाल है जो कि आपने लाजमी अटेम्ट करनी है यह इनके उपर कोई कॉम्परमाइस नहीं है मगर यह लिस्ट कब तक है आट्म 2019 तक अब इस से ओनवर्ड एक लिस्ट मैं आपको 12 से प्रवाइड करूँगा जो कि 10 फैब क्याने कि रवियन से पहले आईगी और पहले आपकी यह एक्किविटी है, यह सवाल लाजमी करूँगा और उसके बाद जो एक ओल लिस्ट आएगी 10 फैब से ओनवर्ड वो फिर मैं आपको प्रवाइड करूँगा और आपने तब तक यह करने है और उसके बाद आपने वह वाज़ सवाल लाजमी करने है वो अराउंड कोई 20 एक सवालों की लिस्ट हो रोगी क्योंकि उसमें 2020 है 21 है 22 है 23 है चार साल आफ एटेंट्स हो रहा है यह कब तक है यह है ओटम नौ से लेके 2019 ओटम तक 10 साल 20 एटेंट्स की है कुछ तुनिंदा सवाल है जो कि आपने लाजमी लिख के करने है अगर कोई सवाल लिखा नहीं जा रहा है और वो इस लिस्ट में केटेगराईज होता है फिर भी लिखना यह लाजमी हैंड अजिटन प्रेक्टिस वाले कुछ से अपनी प्रोग्रेस को मॉनिटर करें कैसे करेंगे आपको याद होगा परफॉर्मस रिवीउज चेप्टर 5 आपने कुछ किया कुम्पेर करें कि आपके दोस्त का अंदर पहुंचे होगा उनके साथ मुकाबले डाले जो मैं भी बात कर रहूं है चैजरेंज वाली है यह भी जुने की जब आप कुछ को सॉलिट्यूट में ले जाएंगे ना दूसरों से अलग कर लेंगे तो त्यारी नहीं होगी फसे रहेंगे नहीं है कि मुझे बता चार सावाल कर ली है पूरा मेरा स्टेंड रवाइज हो गया इसके अंदर आई के अपने अगर कोई यह लिया उविए तक टेस्स नहीं किया और दिल कर रहा है उस तबाटेस करने का वो टेस्स कर ले वो कर सकता है वो जंकल का बादश्या चैनिज इसके ग्रूप्स बना ले दोदो के बना ले इंदिन के बिशिक बना ले मगर अपने इस थमाम एक्टिविटियोस को आपने और राक रखना है सास सास मॉनिटर हो के चलना है जो चीज समझ नहीं आ रही है माक करें तेली बेस की एक टार्गेट बनाए यह मुझे आज यह स्टेंडर्ट करना है और इसके तीन सवार करना है अचीव हो गया टार्गेट टिक लगा दें उसके बाद इस पेपर के बाद इन में सोचना ही नहीं है एफरा बाकी काम करें कम से कम कम से कम इसको डेर झांटा दें कम से कम के अ और अगर आप तो दो पेपर है तो देर जाना के अजम उठाई के था अच्छा, अब एक मेरा सवाल आप से, क्या आप लोग रात को अच्छा पढ़ते हैं और सुबा, दो टाइम स्लोट्स हैं बड़ाइडिया है, रात बारा से तीन का, और सुबा चार से साथ का, ये आइडिया ताइम स्लोट्स है, इन में मिनिममम डिस्टर्टन्स होती है, अवकर फैमली में भी कुछी खास हल्चन नहीं होती है, फेस्बुक भी डाउन हुई होती है, वाटसाइप के अंदर कुछ भी नहीं हो रहा होता, इस्टाग्राम वैसे बजारा सोया होता है, तो बारा से तीन, बारा से तीन, आपको अपने मॉबाइल पगड़ना है, एफ आपको अपको लगे का पिया यह जादा स्विपर के लिए, अभी आपको फील हो रहा है, जब आपकड़ने बैठेंगे ना, तो यह जादा बहुत जादा है, क्यों आप काम कर रहे होंगे विद कंसिट्रेशन, विद फोकस्ट अप्रोच, वो भी ज़रूरी है, कितना लग सवाल को लिखने है, आप पांस सवाल हो, तो आइकर कहता है कि 1.8, और आइकर नहीं करते हैंगे, तो नौ मिनट, तो इसना के नौ मिनट हो, इसना के गदर आपने चार सवाल करने हो, तो 36 मिनट, अधा गेंटा, 24 मिन में एक सनर अगर आप देवास कर लेंगे, तो 3-5 गें सब्सक्राइक, पता है कि यार आइकर अपने स्टेंडर्स से इस तरह के हमेशा सवाल पूछे है, पैट सवाल, तो सब्सक्राइब तेट बता दे, इवलिवेट कर दे, रिस्क या मिसलिक पूछेगा, या और डिस्क पूछेगा, फ्रॉड दो तरह के सवाल ते, रेडिट पार्टी तीन तरह के सवाल है और वही बार-बार रिपीट करता है 210 चार बाते हैं उसने वही पूछनी बार-बार कंपनी जएक क्वालिफाय करेगा या नहीं करेगा उसके इतने सवाल है इतनी प्रेक्टिस पड़ी है कि वह बच्चे को वैसी प्रिवेड कर देते हैं सेंपलिंग आपको कर याद हो तो एक जी सवाल तीन दफ़र रिपीट होगा था चैप्टर 15 एक जी सवाल है रिपोर्ट्स हमें पता उसने क्या पूछना है 560 या फेज A में खड़ा या फेज B में खड़ा या फेज C में खड़ा है उसके मताबिक बता दे उसके क्या है प्रूसीडियर्स कैम आएगा कैम नहीं आएगा कैम करे एक टेबल है वो ही किया है मसालिए 610 प्रटा 620 सब्स्टांटिक आपको बनाने आते हैं 505 तीन तना के सवाल है खात आगया तो क्या होगा नहीं आया तो क्या होगा नेगेटिव वाली कब भीज लिए पुछ नहीं इस देखा है अई धर रहा है सिर्फ आप लोगों का एक मेंटल फिए इस पेपर को लेके आई कैप के अंदर मेरा ख्याल से जितने पैट सवाल इस पेपर में है ना इसी भी और पेपर में है यह पेपर पूरा नहीं हो सकता अज़े पोड़ के सवाल के बिना है समय तो तीन सुवाल से मुराद है 14 ब्रस प्रसाइब लिए से ना तो आगको नहीं रहेठें पता है कि आधा पेपर पर लिए एक सवाल जसका इक सवाल है रैपोर्यों का इक सवाल इत्रोह अधा पेंचिक के मतलब मेरा नहीं खिखाद है काफ 1 से लेकित काफ 8 तक इतना पैट पेपर होगा आपके पास नहीं है कितां पैट आफ 2 के अंदर सवाल चेंज होगा एरियस चेंज होगा इसमें तो पता है कि इस चेप्टर से सवाल आना और इस तुना का सवाल आना यह नहीं कहादा कि किताब खुलें आपको ब्रेक लेना चाहिए बोर हुए मेना बाहर गाए और क्लाउट को देखें आपको मेंटन एलैक्स सेशन मिलेगी किसी दोच को कॉल कर दा कि चुगली कर लाँ हाँ क्रिएट यर ओन कॉफी ब्रेक उठें चाहे बनाए पता है वह पांग दस मिलिट न अगर आप अपने आपको दें तो आप जब वापस आगे बैठते है न आप फ्रेश हुए होता है आप जब आप इससागा खोली और वहां पे स्नैपचाट और बोटन ही क्या होता है रीज वगार आप देखते रेकर यह पीस आप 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 बहुत आप बहुत है पता ने जल्दा के दो से तीन गब कब दे हैं और जब आप यह बुक को लेंगे तो टाइम फटेंगे नहीं होता है कोछीज छोड़ दें जिसना यह बलून्स है ना हवा में छोड़ दें जहाद को नगर आना शुरू करतें मां किताब के नहीं अच्टाब के पेज़ फाड़ के जहाद ना गर आना शुरू करतें यह स्टेंडर्ड त्यार हो गया चलो जी यह कहां दिखेंगे हां बाइक राइड कर लें चोगनी बचले जाएं तर्न आफ ओल दा इलेक्ट्रोनिक्स उठें घादिसादी भी जाए बंगरना शुरू करतें बिचलिया यह स्विच हो जाता है मगर यह काम करना है इस ताम पर करना है अच्छा कोई राइड जर्नल अच्छा देखना अंगरेस वो कहते हैं कि राइड जर्नल एक ब्रेक है क्या बता कि इन मासुमों से एक सवाल एक तक्रीफ हो रही होती है मगर यू के डिसाइड यूरोन ब्रेक जो चीज आपको पसंद है वो करना है इवन अगर आपको लगता है कि आप रिलाक्स हो सकते हैं दस मिल्ट के लिए वटसाइब इसमाल करती है वो करना है अधिन विच सेटिस्फाइज यूर ब्रेन यू शुद दू दा तीन घंडे का मौक दिना बहुत जुरूवी है उसके बैनेफिट्स क्या होंगे आपको मिलेगी राइटिंग प्र जिस्मानी एक एक साइज होगी कि तीन घंटों के अंदर मुझे ये पेपर मुकंबल कैसे चैप्टर वाइस चैस देना असान है इवन मिढ दिना भी असान है क्यों पता है गिंदी के 4-5-6 चैप्टर बगर तीन घंटे का मौक तीन हैं टिक के बैठना प्रेशन में बैठना उसको पूरा करना और सब कर दें यहां का भी दें बाहर का भी दें जो जो मिलता है दें लाजमें रहे हैं ताइम मैनेजमेंट की प्रेशस आपको मिलेगी कि आप में तीन घंडों में पेपर पूरा कैसे करना अभी इसके बार नबाद करते हैं और आपको एक्जाम से दो हक्ते पहले अपनी वीक्नेस अडेंटिफायर हो जाएगी कि आप लोग कहां पर लाग कर जाए है है मैं मौख दिया मुझे समझ हा गई है कि मेरा रिस्क का अरिया अभी कच्छा पक है कि रिपोर्ट का एरियर स्ट्रॉंग है मैं बड़ अच्या परफॉर्म किया हो आफ एक चिह रहें हैं एक अग्र एक आपको म्हें थे प्रैटिस करने वेजीज़ जरूरत है तो यह एक बहुत ज़ादा जरूरी चीज है यह एक बहुत ज़ादा जरूरी चीज है हम लोगों ने लास्ट टाइम एक प्रेक्टिस की थी हम लोगों ने रिकॉर्ड मॉक्स लिए टेस्ट के लिए कि लिए लास्ट सेश्ट लिए अगर आप इन्रोल्ड है तो डेफिनिटी वो मॉक भी होगा क्यों आप एक और अगर आप प्रिपेर नहीं भी है फिर इस अपनी बॉड़ी को उस कंडिशन में लाएं आइकम में तो जाकर दीन में बैट नहीं है ना यहां में तीन गंडे बैट देखें कि आप कहां तक उसको अचीव कर पाते हैं और शायद वो मॉक देखके आपके अंदर थोड़ी सी शरम जाग जाए और आप उसको मजीद अच्छे वे में त्यार करना शुरू कर दो एक यह भी टेस्ट है पर आपने जाना आपके लिए अब कुछ चीजे हैं पेपर से पहले क्या करना है और रीडिंग ताइम में क्या करना है पेपर से पहले यू हैब तो टेक प्रॉपर स्लीप इंद लास नाइट उस रात को इस ताइम पे नहीं जा रोना उस रात में इस ताइम पर आपको जागने की ज़रूरत नहीं है यू शूड हवा गुड ब्रेक्पास आइकेब सेंटर पहुंचे कम से कम 20 से 25 मिनट पहले केन यू गेस वाई एक तो प्रेशर हो कर दो दूसरा वहाँ पहुंचते ना आप तकर खा रहे होते हैं यिवल को आई कैसे न होगे है यहां पे होती है झासे होता कि एे निए न भी थाभत कह बपन आए पीछसिी अनिले आगए टीए होगी आपके पास स्पेस हो ओगी इन यह होगी बैठने तो ना आपका ठेबल का congratulations कुरसी काम आरी कि इस इसको भी आपने बचाना है फिर आप लोग मेंटर इक स्ट्रेस में होंगे कि मैं लेट हो गया हूँ या हो गई हूँ इसका भी स्ट्रेस होता है और आपका पेपर टाइम बेस्टार्ट आए मगर माइंड उस वकद रेडी नहीं होता तो 20 से 25 मिंट पहले पहुंचे और पहुंच के भी ना आपने डिसकेशन ने शुरू करते हैं यह बहुत मुझे और चीज़ लगती है कि आप एक्जाम हॉल में आए हैं आपको बहुत साथे बचे मिलेंगे होंगे किसी के बास कोई नोट्स होंगे किसी के बास कोई नोट्स होंगे तुमने क्या तयार किया वह वादी बाते भी बतायागा जो उसने कभी जिन्दे की में तयार नहीं किया और आप पैने कुछे अपने आपको पैने कौन से बचाना है इस टाइम पे अल्ला के लावा किसी और से कोई बात नहीं करनी है कोई अगर पूछे भी तो नहीं करनी है बात बहुत टाइम है पैपर देखर आपर रजगे बाते करें मगर इस टाइम पे नहीं करनी है और अगर आप लोग किसी गाड़ी में हैं या family के साथ गए हुए है या गारी ने वाँ पर स्टेक करना है तो आप पहुंचे और उसके बाद तो गारी में रहे हैं गारी में बैठके अपना गड़ रवाइस करना चाहते तो रवाइस करना है मगर किसी के साथ discussion में ना involve हो उस वक्त का panic out of control होता है reading time start होने से पहले you should have a glass of water ये आपका hormonal imbalance नहीं होने देगा ना आपको panic करेगा और ना आपको शदीद excite करेगा पानी साथ लेकी भी जाए और at least reading time शुरू होने से पहले एक दास ले अच्छा फिर पेपल आपके हवाले हो गया आप आगे है reading time के अंदर सबसे पहले you have to skim the paper quickly to get an idea of total questions and relevant topics पेपल आपके हाथ में है let's say ये paper है ये paper है और नौर्मली पेपल इतना ही होता है दो सफों को होता है ये पेपल आपके हाथ में है अब आपके हाथ में है अब आपनी क्या किया question number one अच्छा नौर्मली ना पहला सवाल हमेशा हमेशा पर सबाद बड़ा हो ये यह कुछ आता है यह आता है ये यह मैं कर लूँगा फाफुर दुगेओ आगे यह यह नी आता तो पानिक नहीं होगा आपको सब कुछ आता है कोई भी ऐसी चीज इंग्जामिन नहीं आ सकती जो कि लास में कवर ना हुए ना ओगी यह कितने बातें क्लास में हैं और ही के यूंहीं से पेपर का सवाल है और ह Iya ब्राहें है कि अधीनसे के सवाल लिए इसके बाद इसही रिपोर्ट का सुनेगी अगिए अच्छाइग एकस्पर्ट का सवाल है, दन, सवाल सवाल कंपट का आ गया, अब किया है, आप 15 मिनट्स भी आपकी टोन सेटके, प्धरे 15 मिनट्स में अगर आपने एक सवाल को पकड़ के उसके पीछे पढ़ गैं न, तो फिर ना तो आपको पका होगा के बाकी पेपर में है, है क्या और वह सवाग जह सब्सक्रेंब्स आपने तियार किया है लिकले में फिर उतना है आपनिए और रवन्हार कितने हैं है और कौन कौन साथ टॉपिट आये अगल को रिखो की बड़ा से कखिए वहला है ह personality कोई Then see the questions in detail and underline the requirements 15 minutes में सबसे पहले आपने skim कर लिए देख लिया कि जनाब ये क्या हो रहा है, क्या सवाल है, क्या नहीं है उसके बाद आपने देखा, जब आपने topics identify कर लिए ना फिर उन topics को rank करें कि इसमें से मुझे कौन सा अच्छा आता है Let's say, ethics का एक सवाल है फिर अब आपने वो सवाल पढ़ना शुरू किया डीटेल में पढ़ा और उसके requirements underline करनी है जिसमें ये पूछ है, ये पूछ है, ये पूछ है पेपर सीकोंस बनाना है आपने उस 15 minutes में और साथ timeline सेट करनी है ये सवाल मुझे 10 minutes में करना है, ये सवाल मुझे 15 minutes में करना है ये सवाल मुझे 20 minutes में करना है ये equally valid है, not just for audit, but for FR1, FR2, MFA, CMA, सब के लिए सवाल ना तीन तरह क्यों से है एक सवाल मुझे बहुत ही अच्छा थै एक सवाल मुझे mediocre आता है और इस जो मझे बिल्कुल भी नहीं आता इस बिल्कुल भी नहीं आता ना इस पर आपको 1% लगाने भी ज़रूत नहीं है ये time बचा ये यहाँ पर देज़ो तो इस लिए पहले आपने idea लेना है कि सवाल कितने है topics निकालने है उसके बाद देखना है कि बड़े सवाल कोंसे और पैनिक नहीं होना underline करें requirements को और paper sequence set करें आपको पता है कि आपने code का सवाल अब चुक्कि आपने code का सवाल की प्रेक्टिस की वी है और सवाल भी एक जैसा आगया है जो last time आया था उस तरगा ही एक सवाल आ गया तो आपको पता है कि मैं इस सवाल 6 मिनिट में कर सकती है अब अगर बेशक सवाल इतना ही बड़ा क्यों नहीं हो आपको पता है कि नहीं 6 मिनिट इसके लिए बहुत है तो वो 6 मिनिट है जैनि कि आप हर मिनिट आपके हाद में pen और आप लग उस लिख रहे है जो कि ऐसा possible नहीं होता आप pen बंद भी करते हैं आप सोचते भी हैं आप दुबारा pen खोलते भी हैं ताइम भावे भी यूज़ हो रहा होता Select your first, second, third and so on choices पहले घंडे में क्या करना है दूसरे घंडे में क्या करना है और तीसरे घंडे में मुझे क्या करना है मुझे कौन से सवाल कब कब करने है इसके बाद में बात करते हैं Mark the relevant number at left of question with a letter answer अगर यह law है तो Mention करें estimated starting and ending time with letters कि मैंने सवाल अब शुरू किया है और अब कतम Don't multiply every question with 1.8 कुछ सवाल well known होते हैं और good marks दे दे होते हैं तो आप उसको 2 या 2.5 से multiply कर सकते हैं Average questions can be given 1.8 Below average जो कि पता आता ही नहीं है यह बहुत ही कम आता है तो फिर उसको ना खुद परिशान हो ना उस सवाल को परिशान करें पहला घंटा, दूसरा घंटा, तीसरा घंटा पहले घंटे में आपने कोशिश करनी है कि आप तीस से तैंटिस marks निकाले हैं ढूंडें, search for pure theoretical questions and attempt that as your first preference कम से कम तीस नंबर के theoretical सवाल हर पेपर में आपको मिल जाएगे इसंदेपर निकाल कर देखें, वहां भी होगा उससे भी होगा, उससे भी होगा, उससे भी होगा कोशिश करके पहले घंटे में आप कोड का सवाल शुरू कर सकते हैं क्यों सब सवालों में से एक पैट सवाल यह है पता है के requirement में तीन बाती होंगी Threat, Evaluation, Save Guard You are in the second zone पहला दफाँ, आपने report पकड़ लेनी है कुनसी वाली, जिसमें मांगी होगा आपसे ताइप आप अपीन, यानि के 750, 606 तो 701 का कोई सवाल हो, 700 का कोई सवाल हो 605, 706 या 570 ये आपने report वहला सवाल, 2nd R में ब्लाइन करना है और अगर कोई कंपनी जग का सवाल है या सब्सकेंड इवेंट या सवाल है इन शॉड शेप्टर फॉर्टीन का कोई भी सवाल हो दर शुड बी इन दर सेकेंड जोन पहरे जोन में क्या करना है और अटा कहां से होगा अभी हम देखकर आए है चैट्टर में चैट्टर अप्रोच के लिए लिए लाइन से रटार है और जहां पर नहीं है ना वहां पर भी दिलिदा चांस एक आउटसाइड चांस है तो यहां से भी वो प्राइमिंग टेस्ट कर सकता है अच्छा आगे आप इसरे घंटे में आप एक सेकेंड रिपोर्ट हो गया एक पैट सवाल है कोड एक मेरे पैट सवाल है तीसरे घंटे में आपने या सैंप्लिंग या कनफर्मेशन यहां में भी न और चलेगा यहां पर आप एक कोई सवाए या कोई सवाल है या कोई सवाल रिस्क का है तो आपने वो की से घंटे में बगड़ना केट्व तीसरे घंटे में और जो सवाल आपको डिफिकर्ट लगना है या अंडर्सेंड नहीं होगा वह आपने पीसरे घंटे में प्लान करना है उसको यहां यहां पर शुरू कर देंगे तो सारी गेम खराब करतेंगे बहुत सारे बच्चों को साना प्यक्त आता होता है मगर वो टाइन पर फोरा में जबताता है क्यों नौलिज का होना एक की ज़ौर है तीन घंटे को मैनेज़ करना एक की ज़ौर है सजेशन है रेकमेंडेशन नहीं है अचा यहां पर आप इस सवाब भी एड़ कर सकते हैं एन इंटेकर का सवाब पांसो बीस रिस फ्रॉड इसना इस सवाब एक चैप्टर थ्री चैप्टर सेवन दैट शुड़ बी इन थर्ड हाँ चैप्टर 5 उपन्हाँ आपी यहाँ तुलव नियाँ पर आगेशा उयक्त कंत चैप्टर 5 उपन आजेगा 6 यहां पर आएका 8 यहां पे आगया, 9 यहां पे आगया, 10 यहां पे आगया, 11 यहां पे आगया, 12 यहां पे आगया, 13 यहां पे आगया, 14 यहां पे आगया, 15 अंगर आया है तो यहां पी आएगा तीसरा घेंटा आपने अपने पी बचा लिए पहले घेंटे में मोटिवशन पगड़नी है तीस नमबर । पहले करुडने हैं सेकेंड आर में उसको मज़ीद एकस्पैंड करना है ठेर्ड घेंटे में एंटर होते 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 हैं मगर पहने खोके में किया लगा, लिखो, सब कुछ आता है ना, अगर ये तीन घंडे में आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे हो, तो कोई फाइदा देगा, फिर छे महीनों का, चार महीनों का, तीन महीनों का भी पर फाइदा देगा, आपके सारी चीजें, इन छे महीनों बजा कि अखर दिन कि अखर दिन